सभी खबरों से जुड़ी किसी भी छूटी या बड़ी अपडेट को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल खबरी चौखट को और किसी भी नोटिफेकीशन को पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम रखते हैं चप्पे चप्पे पर नज़र नागरिक्ता संसोधन कानून CAA को सरकार ने आखिरकार पूरे देश भर में लागू कर दिया है लोग सब्सक्राइब से ठीक पहले बिजेपी सरकार के ये कदम काफी एहम माना जा रहा है ये वही कानून है जिसे लेकर कुछ साल पहले देश भर में कई प्रदर्सन हुए थ क्या अब सभी को अपने कागस दिखानी होंगी सबसे पहले समझते हैं कि आखिरकार CAA को क्यों लाया गया है और इसे लेकर विवाद क्यों हो रहा है दरासल इसके नाम से जाहिर है कि इससे नागरिक्ता देने के लिए नया कानून लाया गया हिंदू सिक बहुत जैन पार् भारत आए लोगों को नागरिक्ता जी जाएगी भारत में पांस साल से ज्यादा वक्त में रहने वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं अब सवाल यह है कि आखिर इस कानून को लेकर विवाद क्यों हो रहा है दरासल CAA के तहट मुस्लिमों को नागरिक्ता देने का प्रवदान नहीं रखा जया है यही विवाद की असली जड़ है प्रदर्सन करने वाले लोगों को कहना है कि भारत जैसे धर निर्पेक्स देश में किसी एक समदाय को पोड़ने वाला कानून नहीं लाया जाना चाहिए मुस्लिम समदाय के लोग भारत में सरण लेने के 13 साल बाद नागरिक्ता के लिए अवेदन कर सकते हैं और अब आते हैं मेर मुद्दे पर जो की है क्या सभी को अपने कागरिक्ता दिखानी होगी दरसल अब लोगों के मन में सबसे बड़ा सवाल या है कि CAA के बाद सभी ल Cisco अब रेस्च से को भी सरकार की तरह से लाया जाएगा इसमें उन लोगों को पर सानी होगी जिसके पास उचित दस्तावेज नहीं होगा कि दावा किया जारा है कि सरकार आउने का तरक दिया जाता हैं इसमें करीब 19 लाख लोगों के नाम लिश्ट से बाहर थे। खबरी चौकट की रिपोर्ट